स्टुडेंट, गुड मॉर्नी, हम लोग टेन क्लास का सिविक्स में पढ़ रहे थे राजनीतिक दल, तो उसका मैं दो पार्ट वीडियो बना के भेज चुकी हूँ, पार्ट वन, पार्ट टू, और आज मैं पार्ट थर्ड बनाने जा रही हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत ल अर्थ क्या होता है, दूसरा पार्ट में वीडियो में हम लोग जाने कि लोग तंत्र में राजनीतिक दलों की भूमिका क्या होती है, तो पहला है इनमें मुख्य जो भूमिका है, उनके बारे में हम पता रहे हैं, जनमत का निर्मान करना, यानि कि राजनीतिक दल देश की स को अस्पष्ट करके जनता के सामने रखते हैं जिससे जन्मत के निर्मान में सहयता मिल दिये दूसरा है नागरीकों को राजनीतिक सिक्षा देना परतेक राजनीतिक दल देश की समस्याओं तथा उनके समाधान के बारे में अपनी नीती तयार करता है जिसका जनता में परचार किया जाता है इससे नागरीकों को राजनीतिक सिक्षा मिल दी है तीसरा है चुनाव लड़ना अब मैं सब का बढ़न नहीं करूंगी बचों नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा फिर विडियो चौथा है सरकार का निर्मान करना पांचमा है बिरोधी दल की अस्थापना छठा जनता तथा सरकार के बीच कड़ी का काम करता है जोड़ने का विधान मंदल में अनुशाषन बनाए रखने का समाजिक बुराईयों को दूर करना अब हम लोग देखेंगे की राजनीतिक दल के सामने क्या चुनावतिया है राजनीतिक दलों के लिए चुनावतिया है उनके सामने बहर सारी समस्याएं होती है चुनौतियां हैं उनके सामने भारत में संसदिये लोकतंत्र पिछले संतावन बर्सों से कारिय कर रहा है बच्चों ये पहले की है भी तो हमारा सवन्टी करीब पहुँच गया होगा प्रंतु देश की दलिये परनाली ने अब भी कोई असपश्ट एवन ठोस रूप धारन नहीं किया है भारत की दलिये विवस्ता निमने लिखित चुनौतियों का सामना कर रही है पहला है संगट नातमक समस्या यानि कि राजनीतिक दल संगट नातमक समस्या से जूज रह हैं राजनीतिक दल केंडर पर अरधारी दलों के रूप में विखित नहीं हो पाए हैं भाजपा और कम्यूनिष्ट पार्टिया अवश्य ही अपवाद है अन्यता सभी दल जुनाबों के समय संगठन में कारिकरताओं की भरती शुरू करते हैं जिसमें बोगस सदस्यता का पिसेस महतुरता है इस संगठन के अभाव में ही राजनीतिक दल सुदिर नहीं हो पाते हैं बचो पिछला पार्ट टू वीडियो में मैं कुछ राजनीतिक दल के बारे में जिनका जो रजिस्टर्ड है जिनने मान्यता प्राप्त है उनके बारे में आप लोगों को बताई थी आप लोग फिर से उसको देखिएगा तो वीडियो को लाइक और सस्क्राइब भी कीजिगा बचो अगला पॉइंट है समान्यकाल में दल का कारिकरताओं वा जनता से संबंध ना होना तीसरा आंत्रिक लोगतंत्र का अभाव दिखिए सबसे महत्यपूर्ण पॉइंट है कि भारतिय लोगतंत्र राष्ट में राजनीतिक दलों में आंत्रिक लोगतंत्र का पूर्ण अभाव है समस्त सत्ता हाई कमान तथा दल के सर्वोच्य नेता के हाथ में ही सिमट कर रह गई है बिधायकों द्वारा मुखमंत्री का चुनाओ केवल दिखावा मात्र है बास्तों में बिधायक हाई कमान के निर्देशों का ही पालं करते हैं अनुशाशन हिंता को परिभासित करने का एक मात्र अधिकार दल में सर्वोच्य नेता को ही प्राप्त है किसी दलिय नीती के सिधानतों के अधार पर आलोचना करना भी अनुशाशन हिंता माना जाता है जैसे कि अभी अभी कल ही बिहार का चुनाओ जो हुआ था उसका परिनाम आया तो उसमें भारतिय जन्ता पार्टी को सबसे ज़्यादा सीटे मिली है तो जब किसी पार्टी को सीट अधिक मिलती है या पार्टी जीतने लगती है तो जो विपक्च वाले होते हैं वो उन पर आरोप लगाना सुरू कर देते हैं अगर वो जीत जाएंगे दूसरी अपोजिट पार्टी वाली तो फिर ऐसी कोई बात नहीं होती है तो सभी पार्टिया एक दूसरे पर आरोप लगाना सुरू कर देते हैं नेत्रित्व का संकट राजनीतिक दलो में नेत्रित्व का संकट भी पाया जाता है जिसके अंतरगत राजनीतिक दलो के पास अस्थापनापन नेत्रित और नेत्रित्व की दूसरी लाइन का पूर्ण अभाव है जैसे यहां तो कॉंग्रेस और नहरू परिवार के बारे में दिया है भारती जनता पार्टी के पास यलके अडवानी तथा तलबिहारी बाजपेई बहुजन समाज पार्टी के पास मायावती और मुलायम सिंग हैं तो मैं अभी अभी आपको करेंट वाला बताती हूँ जो महाराष्ट में चल रहा है उद्व ठाकरे के समय में कि एक पत्रकार को जो की चौथा अस्तम्भ का लाता है उसके उपर अत्याचार हो रहा है उसे जेल में बंद कर दिया गया है तो यह सब क्यूं हो रहा है क्यूंकि एक व्यक्ति विशेश के कारण वो सारा कुछ अपने हाथ में ले रखा है कानून को और जैसे मर्जी वैसे चलाता है जबकि न्यायव पालिका जिस तरह से सोतंत्र होती है उससी तरह से पत्रकारिता भी सोतंत्र होती है अगला है पॉइंट राजनीति का नयतिकता अगला पॉइंट जाती बाद वा संप्रदाइत्ता की बाद्ध्यता अभी सभी पार्टियों में जाती बाद बहुत जादा शुरू हो गया है कोई भी ब्यक्ति जब खड़ा होता है तो उस जाती के लोग जो है उसी को बोट देना सुरू कर देते हैं धन तथा बाहुबल की भूमी का अधिक कुछ नियम बने हुए हैं कि चुनाओं में इतना ही खर्च करना है लेकिन वो अधिक बोट पाने के लिए लोग अधिक पैसे खर्च करते हैं और यहां तक की परत्यासियों को लुभाने के लिए तरह तरह के परलोबन भी दिये जा आते हैं विपक्ची दलों में एकता का भाव जनता में बढ़ता अशंतोस तो हम लोग देखें कि राजनीतिक दलों के सामने कितनी सारी चुनाओंतियां होती हैं अब हम लोग देखेंगे दलों को कैसे सुधारा जाए इन चुनाओतियां तो बहुत सारी है अब इन चुनाओतियों का सामना करते हुए दल को कैसे सुधारा जाए इन चुनाओतियों का सामना करने के लिए जरूरी है कि राजनीतिक दलों में सुधार हो ऐसे में सवाल यह उड़ता है कि क्या राजनीतिक दल सुधरने को तैयार है अगर वे तैयार नहीं है तो क्या उन्हें सुधरने को मजबूर किया जा सकता है दुनिया भर के नागरिक इन सवालों को लेकर परिशान है यह ऐसे सवाल है जिनका जवाब अशान नहीं है करते हैं लोग उनको बदल सकते हैं पर उनकी जगा फिर नए नेता ही लेते हैं अगर वे सभी सुधरना नहीं चाहते हैं तो कोई उनको सुधारने के लिए कैसे मजबूर कर सकता है आईए अपने देश में राजनीतिक दलो और इसके नेताओं को सुधारने के लिए हाल में जो प्रियास किये गए हैं या जो सुझाव दिये गए हैं उनकोर गोर करें विधाय को और सांसदों को दल बदल करने से रोकने के लिए संबिधान में संसोधन किया गया है बहुत सारे राजनेता ऐसे होते हैं जो पार्टी बदल लेते हैं हमेशा वो अपनी पार्टी बदल लेते हैं अगर उनके मन मुताबिक उनको पद नहीं मिला तो क्या करते हैं? अपने चुनावचीन बदल लेते हैं यानि दूसरी पार्टी में वो चले जाते हैं निर्वाचित पतिनीदियों के मंत्री पद या पैसे के लोब में दल बदल करने में आई तेजी को देखते हुए ऐसा किया गया है लेकिन कुछ नियम बनाये गए हैं अब दल बदलने पर कुछ नियम कानून भी बनाये गए हैं नए कानून के अनुसार अपना दल बदलने वाले सांसद या विधायक को अपनी सीट भी गवानी होगी इस नए कानून से दल बदल में कमी आई है पर इससे पार्टी में बिरोध का कोई स्वर उठाना और भी मुश्किल हो गया है पार्टी नेत्रित जो कोई फैसला करता है उस फैसले को सभी को मानने होता है या सभी को मानना पड़ जाता है सांसद और विधायक को उसे मानना पड़ता है उच्चतम न्यालई ने पैसे और अपराधियों का प्रभाव कम करने के लिए एक आदेश जारी किया है इस आदेश के द्वारा चुनाओ लड़ने वाले हर उमिद्वार को अपनी संपत्ती का और अपने खिलाब चल रहे अपराधिक मामलों का व्योरा एक सपत फत्र भरना पड़ता है जिसमें लिखना पड़ता है कि उनकी चल अचल संपत्ती कितनी है या उनका कोई अपराध इस तो नहीं चल रहा है ये सब उमिद्वार को भरना पड़ता है इस नई व्यवस्था से लोगों को